Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Zain में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल के notification bar में यहां पर अपना photo या अपनी मनपसंद का कोई भी photo या वॉलपेपर कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों जब भी आप अपने मोबाइल की notification bar को इस तरह से ओपन करेंगे तो यहाँ पर से दोस्तों आपका photo आपको यहाँ पर इस तरह से दिखाई देगा, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल के notification bar को खूबसूरत बनाना चाहते हैं और यहाँ पर आप अपना photo या अपनी मनपसंद का कोई भी photo लगाना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों अपने मोबाइल के notification bar में अपना photo लगाने के लिए आपको अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर से मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको गूगल में सर्च करना है VEESTRIT V street, ये आपको सर्च कर लेना है। जब आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको ये वाली वेबसाइट मिलेगी vstreet.com। तो आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करके इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सर्च बटन मिलेगा, इस सर्च बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है ONE space SHADE one shade, ये आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जब आप सर्च करेंगे तो आपको ये वाली एक पोस्ट मिलेगी, इस पोस्ट पर क्लिक करके आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इस पोस्ट में थोड़ा नीचे जाना है। नीचे आपको इस तरह का एक डाउनलोड बटन मिलेगा लाल कलर का। इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आपको अपने मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड कर लेनी है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर से दोस्तों आपको कुछ परमिशन को अलाउ करना होगा। तो यहाँ पर आपको ये तीनों परमिशन अलाउ करनी है। इस पर आपको क्लिक करना है, अलाउ कर देना है। फिर इस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर से आपको ये ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको भी यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोबारा से ओपन होगी और यहाँ पर आपको notification की परमिशन को भी यहाँ पर अलाउ करना होगा। तो यहाँ पर से आप क्लिक करके इसको भी अलाउ कर दीजिए। उसके बाद में ये ऐप कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर से दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको यहाँ पर कलर्स पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कस्टम बैकग्राउंड इमेज, इस पर आपको क्लिक करना है। सिलेक्ट पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल की गैलरी को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर से आप जिस भी photo को अपने notification bar में लगाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर आप जितना भी photo अपने notification bar में लगाना चाहते हैं उसको यहाँ पर क्रॉप कर लीजिए और ऊपर सिलेक्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपके notification bar में आपका ये वाला photo जो है वो इस तरह से लग जाएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल के notification bar में अपना photo लगा सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।